Hello guys, welcome to our channel Ocean of Knowledge. आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे important MCQs on Indian geography. कल हमने एक लेक्चर अपलोड किया था सेम टॉपिक पर, आज हम उसी के MCQs करेंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आए, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें। इसी के साथ टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो आप लोग उसे भी ज्वाइन ज़रूर करें। तो चलिए अब हम अपनी आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the Tropic of Cancer does not pass through which of these Indian states. कल आपको बताया गया था कि जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ठीक है ना, जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कौन कौन सी स्टेट से पास करता है। मैंने आपको आठ स्टेट्स बताई थी, मैप में भी शो करवाया था, आठ स्टेट्स के नाम भी बताए थे। और इसमें क्वेश्चन में बताना है आपने कि इनमें से कौन सी स्टेट है जिसमें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो पास नहीं करता है, ठीक है। अब देखिए सिंपली कैसे करना है इसको। अब आप पता होगा आपको कि जो मध्य प्रदेश है वो मिडल में पड़ता है, then Madhya Pradesh के बाद यहाँ इस तरफ ही वेस्ट बंगाल है, ठीक है, वेस्ट बंगाल है, और राजस्थान जो है वो इस तरफ है, है ना। तो और जो ओडिशा है वो यहाँ पर नीचे की तरफ है ओडिशा, ठीक है। अब आपको पता है, ठीक है, ओडिशा यहाँ नीचे की तरफ है। अब आपको पता है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तो इसी तरह से जाएगी, मतलब इन्हीं स्टेट से वो पास करेगी। अब ऐसा तो नहीं है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से जाके भी यहाँ से निकल के फिर ऊपर जाए, ऐसा नहीं है, है ना। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो इस तरह से पास करती है। तो कौन सी स्टेट से वो पास नहीं करती है, तो यहाँ सिंपली आपको पता चल रहा है कि वो ओडिशा से पास नहीं करती है, ठीक है। ओडिशा इसका right answer, Tropic of Cancer Odisha से पास नहीं करती है। यहाँ पे देख लो एक बार आप, ये है आपकी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कि साढ़े तेईस से निकलती है, यहाँ पे ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है। और कौन कौन से स्टेट से निकलती है? गुजरात, मध्य प्रदेश, यहाँ पे राजस्थान का भी पार्ट है, then Chhattisgarh, झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ये आठ स्टेट से गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और ओडिशा कहाँ पे है? ये नीचे है ओडिशा, ये है ओडिशा, है ना। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे है ओडिशा, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर ओडिशा से पास नहीं करता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है which latitude passes through the middle of India, ठीक है, इंडिया के मिडल से, सेम यही देख लीजिए, ये इंडिया का मैप है, ठीक है ना, ये इंडिया का मैप है, और इंडिया के मिडल से कौन सी वाली लैटिट्यूड की लाइन जो है वो गुजर रही है, कौन सी गुजर रही है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, यह ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो मिडल से गुजरती है, इंडिया के मिडल से गुजरती है। लैटिट्यूडनल लाइन है ये, लैटिट्यूड क्या होते हैं, जो इस तरह से होते हैं, लैटिट्यूडनल लाइन है।
नेक्स्ट है which foreign country is closest to Andaman island. ठीक है, अंडमान एंड निकोबार जो आइलैंड है, तो अंडमान के पास में को, इनमें से कौन सी फॉरेन कंट्री है हमने वो बताना है। ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, अंडमान आइलैंड के पास, तो यहाँ से देख लेते हैं। ये है हमारा, ये है, है ना, ये अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है। तो इसके पास में कौन सी वाली फॉरेन कंट्री पड़ रही है, तो यहाँ पर म्यांमार। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, म्यांमार। म्यांमार जो है वो अंडमान आइलैंड के बिल्कुल पास में है, ठीक है, नियरेस्ट है। नेक्स्ट है India lies in the hemisphere. ठीक है, इंडिया जो है वो कौन से हेमिस्फीयर में लाई करता है, आपको कल बताया गया था। इस तरह से ग्राफ होता है हमारा, एक मिनट, इस तरह से ये होता है ईस्ट, ये west, this one is north and this is south, wait south. ठीक है, तो हमारा इंडिया जो है वो कहाँ पर पड़ता है, यहाँ पर है हमारा इंडिया। ठीक है, इस तरफ है हमारा इंडिया। तो ये कौन से हेमिस्फीयर में हुआ, कौन से क्वार्टर में हुआ, तो ये हुआ नॉर्थ ईस्ट क्वार्टर में हुआ। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कि इंडिया जो है वो कौन से हेमिस्फीयर में लाई करता है, तो इंडिया लाई करता है northern and eastern hemisphere, north and east direction में। ठीक है, नेक्स्ट है which state is in the eastern most state of India. हमारी इंडिया है, है ना, इंडिया की ये ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, बताना है ईस्ट वाली में सबसे ईस्ट में कौन सी स्टेट है इंडिया की। बताया गया था आपको कि ईस्ट में है अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, वेस्ट में कौन सी थी, वेस्ट में थी गुजरात। ठीक है, ईस्ट में अरुणाचल प्रदेश और वेस्ट में गुजरात, याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन में पूछा था ईस्टर्न मोस्ट स्टेट कौन सी है इंडिया की, तो उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश। अच्छा, एक और बात यहाँ से, अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर था ना, अरुणाचल प्रदेश यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश, यहाँ पर गुजरात। तो अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के बीच में जो टाइम का डिफरेंस था वो कितना था, बताया था आपको लास्ट, अ, कल वाली वीडियो में कि यहाँ इनका जो टाइम का डिफरेंस है वो दो घंटे का है। ठीक है, टू आवर्स का डिफरेंस है इनका। ठीक है, दो घंटे का फ़र्क है इनके टाइम में, अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के टाइम में। Eastern Ghats and Western Ghats meet at the, इनमें से हिल्स के नाम बताएं आपको, Anamalai hills, Palani hills, Nilgiri hills और कार्डमम हिल्स। इनमें से कौन सी हिल्स हैं जहां पर आकर जो ईस्टर्न घाट्स के माउंटेन्स हैं और जो वेस्टर्न घाट्स के माउंटेन्स हैं वो आकर मिलते हैं कौन सी हिल्स पे, ठीक है, वो हमने इसमें बताना है। ठीक है, यहाँ पे देख लेते हैं एक बार, ये देखो, ये वेस्टर्न घाट्स के माउंटेन्स हैं, ये ईस्टर्न घाट्स के माउंटेन्स हैं, और ये आकर कहाँ पर मिलते हैं? ये मिलते हैं यहाँ पर नीलगिरी हिल, नीलगिरीज हिल्स के पास। और ये नीलगिरीज हिल्स जो है वो है कहाँ पर? वो है हमारे तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में है नीलगिरीज हिल्स। अच्छा, नीलगिरीज हिल्स पे आकर मिलते हैं वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स के माउंटेन, और इसी के नीचे क्या है? कार्डमम हिल्स भी हैं, ठीक है, याद रखिएगा, इसी के नीचे है कार्डमम हिल्स। और यहाँ ऊपर हिमालयाज हैं हमारे, नॉर्दर्न साइड पे है हिमालयाज हैं हमारे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में पूछा था कि ईस्टर्न घाट्स और वेस्टर्न घाट्स के जो आकर मिलते हैं वो कौन सी हिल्स पर मिलते हैं, तो वो मिलते हैं नीलगिरीज हिल्स के ऊपर। अच्छा, नीलगिरीज हिल्स को ब्लू माउंटेन्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ब्लू माउंटेन्स, ठीक है। नीलगिरीज हिल्स को ब्लू माउंटेन्स भी बोला जाता है। और ये है कहाँ पर? ये है तमिलनाडु में, याद रखिएगा तमिलनाडु में है ये। तो वेस्टर्न घाट्स और ईस्टर्न घाट्स के माउंटेन्स आकर नीलगिरीज हिल्स पर मिलते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following longitudes is the standard meridian of India. बताया था आपको कि हमारे इंडिया का जो टाइम है, स्टैंडर्ड मेरिडियन जो है वो कहाँ से लिया जाता है, मतलब कितना है वो, तो वो कितना था? साढ़े बयासी ईस्ट। बताया था ना आपको कि इलाहाबाद के नैनी से लिया जाता है, तो कितना लिया जाता है? साढ़े बयासी। और हमारा ग्रीनविच मीन टाइम जो है वो कितना था? वो था साढ़े पाँच आवर्स, ठीक है। और ये आपको कैलकुलेट करना भी सिखाया था कि आपको अगर पता हो उसका स्टैंडर्ड मेरिडियन पता हो तो आप उसका टाइम जोन जो है वो निकाल सकते हो, ये आपको बताया गया था। तो यहाँ पर उन्होंने स्टैंडर्ड मेरिडियन पूछा था इंडिया का, तो वो है साढ़े बयासी, जो कि इलाहाबाद के नैनी से लिया जाता है। और अगर जो आपके एग्ज़ाम में ऑप्शन आ जाए मिर्ज़ापुर, तो आपने मिर्ज़ापुर को ही प्रायोरिटी देनी है। अगर मिर्ज़ापुर नहीं आया है तो आपने इलाहाबाद के नैनी को टिक करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which is the eastern most longitude of India. ठीक है, eastern most longitude of India आपको बताया गया था कि ईस्ट की तरफ कितना रहता है ये, तो इसमें है कि ईस्टर्न मोस्ट लॉन्गिट्यूड हमारे इंडिया का वो कितना है। तो आपको ये भी बताया गया था कि ईस्टर्न में ईस्ट वाला जो है यहाँ पर बताया था आपको कि वो निकलता है 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट से, ये ईस्ट का था, आपको बताया था उस टाइम। तो ये ईस्ट का है, इसमें ईस्ट का ही पूछा है तो वो हमने बता दिया कि वो कितना है, 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट, अरुणाचल प्रदेश के किबिथू में। नेक्स्ट है, which of the following country does not share land boundary with India. इनमें से कौन सी कंट्री है जो अपनी लैंड बाउंड्री जो है वो इंडिया के साथ शेयर नहीं करती है। आपको बताया गया था कि ये हमारा अगर इंडिया का ऊपर वाला पार्ट है तो इस तरफ ही नेपाल, भूटान और बांग्लादेश भी इस तरफ ही है। तो जो इंडिया है वो सभी के साथ, इन तीनों के साथ क्या करता है, अपनी बाउंड्री को शेयर करता है, लेकिन तजाकिस्तान के साथ वो अपनी बाउंड्री को शेयर नहीं करता है। यहाँ से देख लेते हैं एक बार, ग्राफ में भी होगा, वेट, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे, ठीक है। तो लैंड बाउंड्री बतानी है, तो ये हमारे इंडिया का मैप है, तो नेपाल ऑप्शन में था, तो नेपाल के साथ भी हमारी बाउंड्री जो है वो क्या हो रही है, लग रही है ना, बाउंड्री शेयर हो रही है। भूटान के साथ भी शेयर हो रही है, और फिर है बांग्लादेश, तो बांग्लादेश के साथ भी हो रही है। यहाँ पे देखिए ये है यहाँ पर बांग्लादेश, ये सेवन्थ नंबर वाला जो है उसी के पास में ऊपर लिखा है बांग्लादेश, ठीक है। तो यहाँ पर नेपाल भी आ गया, भूटान भी आ गया, बांग्लादेश भी आ गया। तो तजाकिस्तान जो है वो इस तरफ होगा, तो इसका राइट आंसर इसीलिए क्या हो गया कि तजाकिस्तान के साथ हमारा इंडिया जो है वो बाउंड्री शेयर नहीं करता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तजाकिस्तान। नेक्स्ट है which of the following Indian state touches the boundary of the maximum number of other state. India की कौन सी ऐसी स्टेट है जो बाकी वाली इंडियन स्टेट्स के साथ maximum number of, sorry maximum number of states के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है? तो वो है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश जो है वो बड़ी सारी सॉरी स्टेट्स के साथ अपनी बाउंड्री शेयर करती है, लाइक मध्य प्रदेश, झारखंड, इस तरफ देन दिल्ली, उत्तराखंड, बड़ी सारी स्टेट्स के साथ वो अपनी बाउंड्री शेयर करती है। तो इसका राइट आंसर हो गया उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है which of the following is defined as the northern frontiers of India. हमारे इंडिया के नॉर्थ में क्या है, ठीक है ना, हमारे इंडिया इस तरह से ऊपर, तो यहाँ पर है नॉर्थ, तो नॉर्थ पे क्या है, हिमालयाज़ हैं। जो लोग जम्मू कश्मीर में रहते हैं उन्हें तो पता ही होगा कि हम नॉर्दर्न पॉइंट पे है ना हमारा जम्मू कश्मीर, तो हमारे जम्मू कश्मीर में ज़्यादा से ज़्यादा क्या है, हिमालयाज़ हैं, ठीक है। तो हिमालयन माउंटेन रेंज जो है वो इसका आंसर हो जाएगा। अच्छा, सदर्न मोस्ट पॉइंट बताना है हमारे इंडिया का, तो ये अगर मैप है मान लो, थोड़ा अच्छा तो नहीं बना बट स्टिल समझने के लिए, तो सदर्न मोस्ट पॉइंट जो है मेन लैंड का बोला जाता है, मतलब लैंड पर जो साउथ पॉइंट है वो कौन सा है, वो है कन्याकुमारी। लेकिन यहाँ पर पूछा है सदर्न मोस्ट पॉइंट, तो हमारे इंडिया का सदर्न मोस्ट पॉइंट इस तरफ है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड जो है वो हमारे इंडिया में ही पड़ता है। तो निकोबार का जो, निकोबार पर है इंदिरा पॉइंट, जहाँ जिसे हम पिग्मेलियन पॉइंट भी बोलते हैं, तो वही हमारे सदर्न मोस्ट पॉइंट है। इंदिरा पॉइंट को ही पिग्मेलियन पॉइंट बोलते हैं, तो इसीलिए इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, both B and C. Next है what is the area covered by our country India. India के द्वारा कितना एरिया कवर किया जाता है, तो आपको बताया गया था बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर एरिया जो है वो हमारा इंडिया जो है वो कवर करता है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ square kilometre, thirty two lakh eighty seven thousand two hundred sixty three square kilometre, ठीक है, याद रखिएगा इसे। और एरिया के मामले में हमारी कंट्री इंडिया जो है वो सेवन्थ लार्जेस्ट कंट्री है, ठीक है। और पॉपुलेशन वाइज अगर देखें तो हमारी कंट्री जो है वो सेकंड लार्जेस्ट कंट्री है, ठीक है, population wise. Now thanks guys, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसी के साथ टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो आप लोग उसे भी ज्वाइन ज़रूर करें। Thank you.